तमिश्कार दोस्तों जैसिक रृष्ट कैसे हैं आप सब उम्मिद करते हूं खुश होंगे शुक्षी होंगे समपन होंगे हमारी टोपी वीवर से सबस्क्राइबर से हमेशा हमेशा खुश रहे सबस्क्राइबर से वीवर भी लिखते रेते हैं कि मैडम पैसे हमारे पास एक तो आते नहीं है और जो आते हैं इसका अब्याईब हो जाता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनके जिनें बहुत ज्यादा मांसिक अशांती है डेप्रेशन में चले गए घर में बिना किसी वजे कि अशांती रहती है कि कई हमारी माताया बहने फिर चले गए जोड़कर के घर में बच्चे हैं वो कहना नहीं मान रहे हैं यह तमाम प्रॉब्लम इसलिए वता रही कि जो में स्वर्ल्योशन बताऊंगे वो से इन तमाम प्रॉब्लमों से जुड़ा हुआ है यह इन में से कोई भी प्रॉब्लम आपको तो आप इस उपाय को अवश्य ही क आप लोगों को देखागे की कोशीश कर रहे हैं अभी आज saarten meī हो रहा हैँ जो नहीं है वो दिखा रहे हैं कि 좋다 मैंने खुद देएक एसा परिवार देखा कि उस परिवार के पास कुछ भी नहीं है उस परिवार के जितने भी शब्वे हैं उन तमाम सब्वे के पास कोई नोक्री नहीं है कोई धंदानी है किसी ने किसी व्यक्ति के पास से पैसे लेंगे उधार किसी के पास से 10 टका में लेंगे फिर 15 टका में घुमाएंगे और उसी पैसों से वो अपना जीवन निर्वा कर देखावा करने से पीछे नहीं हट रहा है। तो ये कल्यों के जब राहू आप पर हावी हो जाते हैं तो ऐसे वेक्ति आप देखना दोस्तों वह वही बैठे होंगे जहां दारू चल रही है जहां मीट उड़ाया जा रहा है जहां बिना मतलब का करजा करकर करकर लोग को दिखावा किया जा रहा है और मैं तो एक या दो कि बात कर रही हूं अभी काफी फैमिलीज में यह हो रहा है क्योंकि यह बहुत दुर्भाग है हमारे समाज का दोस्तों कि आज के जमाने में लोग की वैल्यू उसके चरित्र से उसके अंदर के सर्थव गुणों से नहीं हो रही है उसके पास कितना पैसा है इसी को देख कर रही है और, लोग यह कर्म कर ने कुंछ जान्बॉशकर करते हैं कुछ करने के लिए मजबूर किये जाते हैं कुछ विचार मजबूर हो गए तो ये ढिरो समस्याएं हैं हमारे सुसाइटी में ये छोटे-छोटे से उपाई हैं ये उपाई आपको बहुत मदद करते हैं आपकी रक्षा करते हैं तमाम बुराईवू से और आपकी लाइफ में पॉजिटीवटी को भड़ते हैं आपको क्या करता है दोस्तों सोम वारके जो लोग सिवाले में जाते हैं संकर जी की सिवा पूजा करते हैं वे लोग तामे के लोटे में चंदन की एक छोटी सी लकड़ी डाले या चंदन को पाणी में मिला ले, जो पुझा पाठ के लिए चंदन आता है उस करें, चंदन मिस्जल आप सिवलीं पर हर सोम्वार चढ़ाएं, बुध्वार के दिन चढ़ाएं, सनीवार के दिन और करें या इनमें मिला जबां च्राएं, से कोई भी दिन आप चड़ाना सुरू करतें बहुत जब और जस्त आपको दोस्तों फायदा मिलेगा दूसरा इनी दिनों में से कोई भी एक दिन या हर एक दिन जो मैंने दिन बताए आप चंदन का इत्र अपने उपर इस्प्रे करें चंदन का इत्र छाटना विल्कुल भी ना खुलें कुछ ही दिन में आपको तमाम प्रॉब्लम से राहत मिल जाएगी चंदन का साबुन आप स्नान करते हैं तो चंदन के साबुन से स्नान करें घर में जो जो माचिस का आप बॉक्स आप रखते हैं उसके अंदर चंदन की एक लकड़ी आप लकड़ी ले उसके से सा経नी अब निले दागे से बांध कर आप वे राइट लटें की बॉड़ी पर्राइट साइड की बॉडी पर सुर्य राइट हैंट पर बांद ले थे या तो राइट हैंड पर बांदे माचिस के अंदर रखे दोनों ही में आपको अच्छा और बहुत बढ़िया फाइदा मिलेगा जो लेडी से में अपने लेफ्ट हैंड पर बांदे जो लोग बहुत ज़्यादा नशा करते हैं उन्हें भी राहत मिल जाएगी जो नेगेटिविटी से घिरे हुए हैं उन्हें भी राहत मिल जाएगी और सबसे बड़ी बात यह है कि इस उपाई को करने से जो ये जो कल्यूप चल रहा है इसमें ये उपाई दोस्तों आपको लाखो नहीं कोरोड रुपे के आंदनी करवा देगा आपको अचानक बड़ी बड़ी रकम मिलना सुरू हो जाएगी और जो पैसे आपके पास है उसका अव्याय कम हो जाएगा लक्षमी इस तेर रुप से आपके घर में रहने लग जाएगी तो करके देखें करते रहें खुश रहें जैसे करशना